Assalamualaikum friends and welcome back to cook with Rayni's kitchen. आज की मेरी इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Minced मीट विद मटर की biryani. तो आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। इसे बनाने के लिए एक प्रेशर कुकर में मैं सबसे पहले ऑयल को ऐड कर दूँगी। यहाँ पर आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो आप रिफ़ाइन ऑयल यूज़ करें। आज मैं रिफ़ाइन ऑयल यूज़ कर रही हूँ, लेकिन ऑयल को अच्छे से हीट हो जाने देंगे और इसके बाद इसमें हम कुछ कटे मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर आज मैं पाउडर्ड मसाले कम यूज़ करूँगी और इनके जगह पर मैं इस तरह से मसाले यूज़ करूँगी। यह है मेरे पास तेज़पत्ता, काली मिर्च, सिनेमन स्टिक, लौंग, इलायची, साथ में ग्रीन चिली है, गार्लिक है, अनियन है, ये सारी चीज़ें मैंने ली हैं। अब इस हीटेड ऑयल में सबसे पहले हम ऐड कर देंगे तेज़पत्ता और इसके साथ में ही हम इसमें सिनेमन स्टिक, काली मिर्च, लौंग यानी क्लोव्स, ब्लैक पेपर और कार्डमम, ये सारी चीज़ें ऐड कर देने के बाद इसमें ऐड करेंगे चॉप किया हुआ गार्लिक। यहाँ पर आज मैं चॉप किया हुआ गार्लिक यूज़ कर रही हूँ, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा इस biryani में। लेकिन अगर आप चाहते हैं तो आप यहाँ पर पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है रफली चॉप किए हुए ग्रीन चिलीज़। ग्रीन चिलीज़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम या ज़्यादा जितना पसंद करते हो। और इसके बाद इन्हें अच्छे से स्टर कर देंगे, थोड़ा सा ऑयल को अरोमेटिक हो जाने देंगे और इसके बाद हम इसमें अनियन ऐड कर देंगे। तो इस अनियन को अच्छे से ऑयल में हम फ्राई हो जाने देंगे। देख सकते हैं आप, यहाँ पर हम अनियन को फ्राई कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा डार्क कलर आपको नहीं करना है अनियन का, क्योंकि कई सारे लोग biryani में अनियन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क कर देते हैं, जिसकी वजह से राइस बिल्कुल ब्लैक ब्लैक से बनते हैं और वो अच्छे नहीं लगते, सॉरी ब्राउन कलर के होते हैं वो। तो यहाँ पर आज मैं रेड चिली पाउडर भी नहीं यूज़ करूँगी, इसकी जगह पर मैंने इसमें रेड चिली फ्लेक्स ऐड कर दिए हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। चलिए इसे भी ऑयल के साथ मिक्स कर लेंगे और अच्छे से इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा फ्राई हो जाने देंगे। अनियन का कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी Minced मीट। यहाँ पर मैं मीट का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें आप मटन का भी यूज़ कर सकते हैं और क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो अच्छे से मीट जो है मेरा Minced मीट, इसे मैंने वॉश कर लिया था। वॉश करने के बाद इसे स्ट्रेन कर दिया था और अब आप देख सकते हैं ये थोड़ा ड्राई हो गया था, तो मैंने इसे प्रेशर कुकर में ऐड कर दिया है। अगेन अनियन का कलर मैंने बिल्कुल भी चेंज नहीं किया था, बस हल्का सा ये ट्रांसलूसेंट हुई थी और मैंने इसमें ऐड कर दिया Minced मीट और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे, मीट को भुन जाने देंगे।
आप चाहें इसकी जगह पर आप गोश्त, जो बोटी वाला गोश्त होता है थोड़ा बड़ा, वो भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आज मैं Minced मीट से आपको बनाना सिखा रही हूँ। कभी आपके पास मीट रखा हो Minced मीट और आपको biryani खाने का मन हो तो इस तरीके से आप बहुत ही ज़्यादा टेस्टी Minced मीट की biryani बना सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं इसमें सॉल्ट ऐड कर दूँगी, जिससे कि जो मीट है हमारा इसे और अच्छे से भुन जाने में आ, कोई कसर ना रह जाए। अब आप देख सकते हैं काफ़ी सारा पानी इसने रिलीज़ किया है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें ऐड कर दूँगी ग्रेट किया हुआ जिंजर और इसके बाद मैं इसे कवर कर दूँगी। अब मेरे प्रेशर कुकर के अकॉर्डिंग मैं इसे एक विसल के बाद फाइव मिनट्स तक लो फ्लेम पर कुक करूँगी। आप अपने प्रेशर कुकर के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा टाइम रख सकते हैं। अब आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से विसल्स आ चुकी थी इसमें, तो मैंने इसे साइड कर दिया है प्रेशर लूज़ होने के लिए। और तब तक कि मैंने यहाँ पर एक बड़े से बर्तन में पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नीम गर्म पानी ही यूज़ किया है जिससे जल्दी बॉईल हो जाए ये। तो इस स्टेज पर मैं इसमें ऐड कर दूँगी थोड़े से क्लोव्स हैं मेरे पास, कार्डमम है, सिनेमन स्टिक, साथ में तेज़पत्ता और सॉल्ट। जी हाँ, मेन इंग्रेडिएंट हमारा सॉल्ट, इसे भी हम ऐड कर देंगे। और तब तक कि मैं आपको ये दिखा देती हूँ, हमारी फ्रोज़न मटर है ये, जिसकी रेसिपी मैं आपको बता चुकी हूँ किस तरह से आप सेव करके रख सकते हैं इसे। चलिए अब हम प्रेशर कुकर भी देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल परफेक्ट कुक हुआ है और अभी भी इसमें काफ़ी पानी है। तो इसी वजह से मैंने इसमें पानी नहीं ऐड किया था, क्योंकि मुझे पता था कि इतने में ही ये अच्छे से कुक हो जाएगा, क्योंकि मेरे प्रेशर कुकर में खाना बिल्कुल भी जलता नहीं है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये ग्रीन पीस, जिससे मैंने फ्रीजर से निकाल कर कुछ देर पहले रख दिया था, बट इसमें थोड़े से क्रिस्टल्स आइस के अभी भी हैं। तो इसे मिक्स कर दूँगी और इसके बाद मैं इसे कुक करने के लिए एक बार फिर से इसे कवर करूँगी। लेकिन इससे पहले मैं इसमें कुछ मसाले ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं आज ऐड करने वाली हूँ इसमें सबसे पहले गरम मसाला पाउडर, जो कि biryani का मसाला भी आप बोलते हैं या खुशबू का मसाला, उसे ऐड कर दूँगी। और इसके बाद मैं इसे कवर कर दूँगी और जब तक कि मटर सॉफ्ट ना हो जाए तब तक कि कुक करूँगी। अब यहाँ पर पानी भी हमारा बॉईल होने लगा है, आप देख सकते हैं। तो इस बॉइलिंग वाटर में हम ऐड कर देंगे राइस। यहाँ पर मैं Minced मीट की biryani बना रही हूँ, तो जो चावल हम घर में यूज़ करते हैं वो वाले चावल मैंने नहीं लिए हैं और यहाँ पर मैंने biryani वाले राइस ही लिए हैं। आप चाहें आप जो घर में चावल यूज़ करते हैं वो भी ले सकते हैं। अब हम इसे दोबारा कवर कर देंगे और अच्छे से चावल जब तक बॉईल ना हो जाएं तब तक ये कुक करेंगे। आप देख सकते हैं ये अच्छे से बड़े हो गए हैं और काफ़ी अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो इस स्टेज पर मैं इसे स्ट्रेन कर दूंगी और दूसरी तरफ यहाँ देख सकते हैं प्रेशर लूज़ हो चुका है और ये मटर भी हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है।
तो इसे मिक्स करके दिखाती हूँ आपको, बहुत ही अच्छा ये बना है कटे मसाले का, जिसे आप बोलते हैं Minced मीट। इस तरीके से मैंने इसे तैयार किया है इसकी यखनी को। और दूसरी तरफ मैं आपको दिखा देती हूँ, मैंने इन राइस को भी स्ट्रेन कर दिया था। तो अब हम करेंगे biryani में जो लेयरिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप जिसे आप बोल सकते हैं वो। तो यहाँ पर मैंने हाफ़ राइस इसमें ऐड कर दिए हैं इस बड़े से बर्तन में और इसके बाद मैं इसमें यखनी ऐड कर दूँगी। आप चाहें आप एक बार में पूरी यखनी ऐड कर सकते हैं और चाहें तो थोड़ी थोड़ी लेयर्स लगा कर भी इसे ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने सभी जितनी भी मेरे पास यखनी थी उसे ऐड कर दिया है इस राइस में और इसके बाद मैं दूसरी लेयर जो है राइस की वो भी लगा दूँगी। इससे पहले मैं थोड़ा सा स्प्रेड कर दूँगी इन ग्रीन पीस को क्योंकि ये बीच में बिल्कुल ढेर हो गए हैं। तो अब हम यहाँ पर जो राइस की दूसरी लेयर है उसे भी लगा देंगे। आप अगेन मैं बता रही हूँ, आप अगर दो तीन लेयर लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। तो ये मैंने राइस बचे हुए भी ऐड कर दिए हैं, इन्हें स्प्रेड कर दूँगी थोड़ा सा और इसके बाद मैं इसमें कलर ऐड कर दूँगी। कलर मैं biryani में आज रेड और येलो दोनों ऐड करूँगी। तो ये मैंने रेड कलर ऐड कर दिया है और इसके साथ में ही मैं लेमन येलो फूड कलर भी ऐड करूँगी। तो अब मैं इसे कवर कर दूँगी और अब आप देख सकते हैं एक भाप आने के बाद मैं इसे अच्छे से देख लूँगी, एक बार चेक कर लूँगी। ये बिल्कुल परफेक्टली कुक हो गए हैं तो मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। एक बार जब इसमें अच्छे से भाप भर जाए तब आपको इसे चेक करना है और ये देख सकते हैं आप बहुत ही अच्छे से ये कुक हुई है। तो इसे फटाफट से आप मिक्स कर लें और इसके बाद आप इसे इंजॉय करें। आप देख सकते हैं हमारे चावल कितने खिले खिले बने हैं, बिल्कुल स्प्रेड हो गए हैं और बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ये कुक हुए हैं, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट biryani की रेसिपी आज मैंने आपको दी है। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरी वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। गाइज़ मेरी आज की रेसिपी में बस इतना ही, मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।